Hi friends, I am Kajal.
I am Sagar. आज हम रिएक्शन करने वाले हैं hasi tv का एक video है you don't know about wonder woman, मतलब जो मूवी आई है नई wonder women हॉलीवुड की, तो इसके ऊपर कोई तो, अ, मतलब, डाउटफुल video है।
तो
तो चलिए पहले देखते हैं।
video देख लेते हैं।
और इनके जो फैक्ट्स होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, इसलिए इनके ऊपर कोई शक भी नहीं कर सकता।
और प्रूफ से प्रूफ भी साथ में होते हैं, इसीलिए शक भी नहीं कर सकते हम। तो चलिए video देख लेते हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं hasi tv।
hasi tv।
दोस्तों, वैसे तो हॉलीवुड इंडस्ट्री के अंदर इस्लामोफोबिया और एंटी मुस्लिम खसूसन अरब के मुसलमानों को एक अनपढ़, जाहिल और अयाश कौम के तौर पर दिखाना वैसे ना तो कोई नई बात है और ना ही कोई ढकी छुपी, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक भी अरब कबीले से था, जिसकी वजह है सिर्फ़ और सिर्फ एक खौफ, और वो खौफ है इस्लाम की बढ़ती हुई मकबूलियत और लोगों का दीन इस्लाम मज़हब की तालीमात को समझ कर इसे कबूल करना, क्योंकि हर इंसान दीन फ़ितरत पर यानी कि मुस्लिम ही पैदा होता है, जिसे बाद में इसके घर के लोग और बुज़ुर्ग अपनी तालीमात के ज़रिए सीधे रास्ते से भटका देते हैं। मगर सच जानने की जुफ्तजू इंसान की फ़ितरत के अंदर शामिल है, जो इसे आखिरकार एक रोज़ हकीकत तक पहुंचाई देती है। एक रिसर्च के मुताबिक 2030 तक दुनिया के अंदर इस्लाम के पैरोकारों की तादाद ईसाइयत को भी क्रॉस कर जाएगी और मगरबी दुनिया इसी खौफ का शिकार है कि इससे पहले कि इन्हें वो दिन देखने पड़ें, ये किसी भी तरह से साजिशें करके मुसलमानों के फैमिली सिस्टम को तोड़ दें, औरतों के अंदर आज़ादी के तरीक़ों को पैदा करें, इन औरतों को और इनकी औलादों को लिबरल बनाने की कोशिश करें, जिस मकसद के लिए इनकी खुफिया एन जी ओज दिन रात काम कर रही हैं। जिससे एक तरफ तो ये होगा कि मुसलमानों की नस्ल तेज़ी से नहीं बढ़ेगी और दूसरी तरफ ये होगा कि जो नस्ल मौजूद होगी इनकी जहन साजी इन फिल्म इंडस्ट्री के प्रोपेगेंडा और इस्लाम मुखालिफ जज्बात को पैदा करके की जाए, ताकि एक मुसलमान का बच्चा सिर्फ वही सोचे जो इसके मज़हब का चेहरा ये लोग अपनी फिल्म्स के ज़रिए दुनिया के सामने पेश करना चाहते हैं। और यही वजह है कि हर एक हॉलीवुड फिल्म के अंदर आपको मुसलमान गुर्बत के मारे या अयाश, औरतों पर जुल्म सितम करके इनके हकूक़ सल्ब करने वाले, यानी कि ज़बरदस्ती करके इनके हकूक़ से महरूम करने वाले, दहशतगर्द या फिर विलन के करेक्टर के अंदर ही नज़र आएंगे। कोई एक भी मुसलमान इन फिल्म्स के अंदर आपको किसी सुपर हीरो, किसी कौम और मुल्क का खैर ख्वाह, इंसानियत को बचाने वाले करेक्टर के तौर पर कभी नज़र नहीं आएगा। इसके अलावा इन फिल्म्स के अंदर वुमेन एम्पावरमेंट और इन्हें एक सेक्सुअली अट्रैक्टिव करेक्टर के तौर पर पेश करना भी इनके एजेंडा के अंदर शामिल है, ताकि लिबरल सोच को उभारा जा सके, जो कि इस्लामी तालीमात और माशरे में बिगाड़ की एक अहम वजह है।
ओ
और इन फिल्म्स को अमेरिकन मिलिट्री बाकायदा फ़ंड करती है। सिर्फ 2017 तक 800 फीचर फिल्म्स और 1100 ऐसे टीवी शोज थे जिन्हें बाकायदा यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ने ना सिर्फ एंटी मुस्लिम प्रोपेगेंडा के लिए बाकायदा फ़ंड किया, बल्कि अमेरिकन मिलिट्री ने यह शर्त रखी कि अगर फिल्म का कोई सीन मिलिट्री या फौजी कार्रवाई पर बेस करता है तो इसे सिर्फ इसी सूरत के अंदर फिल्माने की इजाज़त होगी जब हमारी मर्ज़ी का स्क्रिप्ट इसके अंदर शामिल हो। मसलन अमेरिकन स्नाइपर फिल्म।
जो कि इराक के अंदर मुसलमानों की तबाह हाली और बेबसी का मजाक बना रही है। मुसलमानों को दहशतगर्द और ज़ालिम कौम के तौर पर पेश करके इस्लाम का चेहरा मस्ख करने के लिए अमेरिकन मिलिट्री की मदद के बगैर इस तरह की फ़िल्म्स की शूटिंग करना मुमकिन ही नहीं है। अमेरिकन मिलिट्री को इस फिल्म के अंदर इंसानियत का हीरो बनाकर और अमन के लिए इसकी कोशिशों को हाईलाइट किया गया है। और हद तो ये है कि 2015 के अंदर ये फिल्म इस प्रोपेगेंडा के लिए बेहतरीन फिल्म का ऑस्कर अवार्ड भी जीती है। इसके अलावा Raiders of the Lost Ark, Aladdin, Delta Force, True Lies, the Mummy और बेशुमार ऐसे टीवी शोज शामिल हैं जिसके अंदर अरब और मिडल ईस्ट के मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत को एक प्रोपेगेंडा के तहत या एक साजिश के तहत भड़काया गया है। लेकिन ना सिर्फ मुसलमान बल्कि ख़ुसूसन अरब के मुसलमान बल्कि अल्लाह ताला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ सीन 2020 में सबसे ज़्यादा इंतज़ार की जाने वाली डीसी सीरीज़ की super hero film Wonder Woman 1984 के अंदर भी हमें देखने को मिला, जहां पर हम एक फ़ाइट सीन के दौरान एक्टर क्रिस पाइन को एक टैक्सी के अंदर बंद देखते हैं और गाड़ी में इसके फ्रंट पर अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी मौजूद है, जो कि आम तौर पर हम भी बरकत के लिए गाड़ियों में लगाते हैं। लेकिन ये शख्स गाड़ी की टक्कर के बाद जब इस गाड़ी से बाहर निकलने के लिए इन दोनों नामों को अपने हाथों से एक साइड पर फेंक कर बाहर निकलते हुए हमें नज़र आता है, बिल्कुल एक यूज़लेस या बेकार चीज़ की तरह इसे साइड पर फेंक कर। अस्तगफिरुल्लाह। आप ज़रा गौर से इस क्लिप को देखें और ख़ुद फैसला करें कि क्या ये महज़ इत्तफाक हो सकता है। बिल्कुल नहीं, क्योंकि इस तरह की ब्लॉकबस्टर फिल्म्स पर अच्छा खासा बजट लगाया जाता है, स्क्रिप्ट के हर एक सीन को प्लान किया जाता है, स्क्रिप्ट तैयार होने से पहले इसकी कहानी और हत्ता के साइंस के कॉन्सेप्ट पर भी बाकायदा रिसर्च की जाती है। तो क्या इस सीन को रिकॉर्ड करने से पहले ना तो डायरेक्टर, ना ही प्रोड्यूसर और ना ही एक्टर को इस बात का इल्म नहीं होगा कि ये किस कदर तौहीन आमेज़ और मुसलमानों के जज्बात को मजरूह करने वाला सीन है। जबकि इस फिल्म के अंदर विलन के तौर पर मिस्र के एक अरब मुसलमान को तेल और दौलत का भूखा एक ज़ालिम इंसान जो कि अपने दीन को लेकर बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, इस करेक्टर के तौर पर पेश किया गया है। यही वजह थी कि ये film H B O box streaming services पर रिलीज़ के बाद से ही शदीद नफ़रत और तनकीद का निशाना बनने लगी। और आपको बताता चलूँ कि इस फिल्म के पहले सीक्वल पर भी कई इस्लामी ममालिक के अंदर इस पर इन्हीं वजूहात की वजह से पाबंदी लगा दी गई, क्योंकि यहूदी लॉबी जो कि अरब मुसलमानों से नफ़रत करती है, हर तरह से इन्हें नीचा दिखाकर इनके जज्बात को मजरूह करने की कोशिश करती रहती है। इसीलिए इस फिल्म के लीड कैरेक्टर यानी कि wonder women का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस गॉल गैडोट ना सिर्फ यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखती है बल्कि इसराइली मिलिट्री के अंदर बाकायदा सर्विस सर अंजाम दे चुकी है। ये बाकायदा एक यहूदी एजेंट है जिसे इसी प्रोपेगेंडा के लिए एक मिशन के तौर पर हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के अंदर दाखिल किया गया है या वल्गर किस्म के लिबास के अंदर दिखाकर इसे ग्लोरीफाई या हाईलाइट किया गया है। इस फिल्म के पहले के सीक्वल के अंदर एक ऐसे जजीरे को दिखाया गया है जहां पर सिर्फ औरतें रहा करती हैं। इन्हें ज़िंदगी गुजारने के लिए या दुनिया के किसी भी मामलात के अंदर मर्दों की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा फेमिनिज़म को खूबसूरत बनाकर पेश किया गया है ताकि हर मुस्लिम लड़की का इसके लिबास से लेकर इसके करेक्टर तक को आइडियल बनाया जा सके।
जबकि इसी तरह से मुकद्दस नाम और हस्तियों की तौहीन करके असली दुनिया के अंदर गैर मुस्लिमों के दिल के अंदर मुसलमानों के लिए नफ़रत को बढ़ाया जाता है, जबकि दूसरी तरफ आपको दुनिया का कोई और मज़हब इसका शिकार या टारगेट नज़र नहीं आएगा। यानी कि हमेशा दीन इस्लाम को ही टारगेट किया जाएगा। और ज़ाहिर है कि पत्थर भी हमेशा उसी दरख्त पर लगते हैं जिस पर फल होते हैं। इसके अलावा इस फिल्म के अंदर ज़ूस नाम के खुदा का जिक्र भी किया गया है, जो कि इंसानों की तरह दिखता है मगर इंसानों को पैदा करने वाला खुदा है। इसका एक बेटा भी है जो कि इंसानों का दुश्मन है और इंसानियत को ख़त्म करना चाहता है। यानी कि इस कॉन्सेप्ट के ज़रिए इंसानों को, ख़ास तौर पर मुसलमानों को लादीनियत की तरफ दावत देना। फ़िलहाल wonder women 1984 को 25 दिसंबर 2020 को ऑनलाइन स्ट्रीमिंग सर्विसेज और अमरीकी सिनेमा के अंदर ही रिलीज़ किया गया है। लेकिन अगर इसे दुनिया भर के अंदर किया जाता तो हालात ज़रा मुख्तलिफ होते हैं। लेकिन अफसोस तो इस बात का है कि हम बतौर मुसलमान आज भी इस सब तौहीन और बाकायदा ज़हन साजी को आर्ट का नाम देकर या महज़ इत्तफ़ाक़ कहकर ख़ुद को तसल्ली देते हैं, जिससे इन लोगों के हौसले ऐसे शैतानी कामों के लिए मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसीलिए आज ज़रूरत इस बात की है कि हम लोग इकट्ठे होकर या मुत्तहिद होकर ना सिर्फ इन फितनों से एक फ़ौजी के तौर पर लड़ें, बल्कि अपनी आने वाली नस्लों के अंदर इनसे मुतल्लिक शऊर को भी पैदा करें, जो कि हमारी ज़िम्मेदारी है। ऐसे लोगों के लिए जो कि मुआशरे के अंदर फसाद और फितने का बायस बनते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम ये है कि जो लोग मुआशरे में फसाद और बेहयाई फैलाने का बायस बनते हैं, इनके लिए आखिरत में बहुत सख्त अजाब है। और ये भी कि शैतान के मंसूबे मकड़ी के जाले की तरह कमज़ोर होते हैं, जिन्हें ईमान की ताकत फ़ौरन तबाह कर देती है। सो इसलिए दुश्मन की चालें जितनी भी ताकतवर हो जाएं और आप दुनिया के अंदर रहते हुए जितने भी फितनों से घिर जाएं, इनसे बचने का सिर्फ वाहिद रास्ता एक ही है कि अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाना, उसी से मदद तलब करना और इन फितनों के ख़ात्मे के लिए जितना हो सके कोशिश करना। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और अवेयरनेस के।
हो हो।
बहुत ही अच्छा video था, पर इनकी जो बात है मुझे हंड्रेड परसेंट सही लगी, क्योंकि वहाँ पे अल्लाह ताला का नाम और वो जो लटकाया हुआ था उस नबी का नहीं, अल्लाह ता- हाँ अल्लाह हम्म।
अल्लाह ताला का नहीं, नबी का नाम है, नबी का।
तो फिर उस सीन के अंदर उस चीज़ की कोई भी ज़रूरत नहीं थी मेरे ख्याल से। फिर भी इन्होंने ऐसा क्यों दिखाया है कि वो स्टिकर और वो जो लटकाया है वहाँ पे और उसको फेंक देना।
और उन्होंने इसे मतलब फिल्म जो भी बनाए तो एंटरटेनमेंट के लिए बनाए, ना कि किसी दीन को या मज़हब को टारगेट करे और उसे गलत दिखाए।
हाँ, और इन्होंने अ, एक जो बात कही बहुत सही लगी मुझे कि अ, हर पिक्चर और हर मूवी में मतलब हॉलीवुड की अ, हम्म और मुझे ऐसा हाँ
इस्लाम को टारगेट किया जाता है, उसे अ, कम दिखाया जाता है कि कम मतलब दर्जे का है, तो ये मतलब बहुत गलत बात है।
और टेररिस्ट और ये सब अ, सिर्फ इस्लाम से जोड़ के दिखाया जाता है।
हम्म।
और अ, मैंने ऐसा अभी तक किसी video हॉलीवुड मूवी नहीं देखा कि हिंदू या सिख ईसाई ऐसे कोई मज़हब को ऐसे दिखाया गया हो।
लेकिन उन्हें ये उससे इस्लाम से इसीलिए प्रॉब्लम है कि वो फास्टेस्ट ग्रोइंग है ना, इस वजह से ही दिखाया जाता है।
सर सर हंड्रेड परसेंट सही लगा मुझे। इस वजह से ऐसा दिखाए। हम्म।
तो video बहुत ही अच्छा था, इंफॉर्मेटिव था, बहुत अच्छा लगा और सबूत के साथ होता है इसीलिए तो बहुत अच्छा ही लगता है।
और ये, हाँ ये दो तीन पॉइंट मुझे बहुत सही लगे हंड्रेड परसेंट।
हाँ, और मुझे एक बुरा भी लगता है कि ऐसे मतलब जो फिल्म स्टार होते हैं, जो फ़िल्म मेकर होते हैं, टारगेट कीजिए, और जो फिल्म मेकर होते हैं उन्हें सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए मतलब फिल्म बनाने की परमिशन होती है, ना कि किसी दीन को टारगेट करने के लिए।
और हम्म। टारगेट नहीं होना चाहिए जो है वो डायरेक्टली कीजिए ना कि टारगेट करके। हम्म।
तो ये बहुत गलत बात है।
हम्म।
और उनकी मिलिट्री भी सपोर्ट करती है, वो तो मतलब
अजीब ही बात है बहुत।
अजीब ही बात है, मिलिट्री भी ऐसे कामों में
पर ये मिलिट्री की सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता इन्होंने जो कहा वो सच है कि इस इतनी अच्छी शूटिंग मिलिट्री की सपोर्ट के बिना नहीं हो सकती है।
हम्म। नहीं हो सकती, तो मिलिट्री भी सपोर्ट करती है तो अ, मतलब गवर्नमेंट को ही समझना चाहिए कि दीन को टारगेट नहीं करना चाहिए।
हम्म।
तो गवर्नमेंट ही परमिशन देता है ना ऐसी फिल्मों के लिए।
हम्म। और वो जो हीरो था वो कांच तोड़ के ऐसे ही बाहर जा सकता था ना कि उसे फेंक के।
तो
और मेरे ख्याल से उसकी ज़रूरत ही नहीं थी वहाँ पे शूटिंग के दौरान नबी का नाम यूज़ करने की।
हम्म। तो बहुत अच्छा video था। तो चलिए अगले video में मिलेंगे।
हम्म।